akbar और birbal के किस्से तो हम सभी ने सुने हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं मुगल काल के शहंशाह बादशाह akbar के दरबार में नौ रत्न हुआ करते थे और इन नौ रत्नों में birbal का स्थान सबसे प्रमुख था। birbal अपने चातुर्य और बुद्धि बल से akbar के सबसे बड़े सलाहकारों में से एक थे। जब भी akbar पर कोई मुसीबत आती, उसका हल birbal निकाल लाते थे। akbar और birbal से जुड़े ऐसे ही कई किस्से भी मशहूर हैं जिनमें birbal ने अपनी चतुराई से akbar को मुसीबत से निकाला था। हालांकि birbal के चातुर्य और बुद्धि बल के बारे में तो आप सभी जानते हैं, लेकिन birbal की जिंदगी से जुड़ी कई अहम बातें लोगों को नहीं पता है। आज हम आपको birbal के जन्म से लेकर मृत्यु तक के सफर के बारे में बताने जा रहे हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का fact buster के एक और नए और फ्रेश एपिसोड में। तो वीडियो में अंत तक बने रहें। birbal का जन्म पंद्रह सौ अट्ठाईस में उत्तर प्रदेश में कालपी के नजदीक यमुना किनारे बसे एक छोटे से गांव त्रिविक्रमपुर में एक गरीब ब्राह्मण के घर हुआ था। birbal के बचपन का नाम महेश दास था। वे अपने पिता गंगा दास तथा माता अंधवा देवी की तीसरी संतान थे। birbal हिंदी, संस्कृत और फारसी भाषा में पारंगत थे। birbal अपने तेज दिमाग ही नहीं बल्कि साहित्य में अपने योगदान के लिए भी जाने जाते हैं। उन्होंने ब्रज भाषा में कई कविताएं लिखी हैं जो आज भी साहित्य की अनुपम धरोहर है। birbal गरीब परिवार से जरूर थे, लेकिन अपनी बुद्धिमत्ता की बदौलत वे जल्द ही प्रसिद्ध होने लगे। उनकी वाक चातुर्य और बुद्धिमत्ता से प्रसन्न होकर akbar ने अपने दरबार में birbal को कविराय तथा बीरवर की उपाधि दी, जो आगे चलकर birbal में परिवर्तित हो गई और लोग उन्हें birbal के नाम से जानने लगे। एक बार की बात है जब नागरकोट के राजा जयचंद्र किसी बात पर akbar से नाराज हो गए तो राजा ने अपना राज्य birbal को प्रदान कर दिया और उन्हें राजा बना दिया। इसीलिए वे राजा birbal के नाम से भी जाने जाते हैं। birbal ने अपने जीवन काल में akbar और मुगल काल के लिए कई काम किए, लेकिन birbal का अंत बड़ा ही दर्दनाक रहा। यह बात पंद्रह सौ छियासी की है जब अफगानिस्तान के यूसुफजई कबीले ने मुगल सल्तनत के खिलाफ विद्रोह कर दिया। इस वजह से akbar ने जैन खान कोका के नेतृत्व में पहला सैन्य दल भेजा, लेकिन लड़ते लड़ते इस सैन्य दल के थक जाने के बाद दूसरा सैन्य दल birbal के नेतृत्व में भेजा गया। लेकिन कोका को एक हिंदू के साथ यह लड़ाई करना बिल्कुल भी गवारा नहीं हुआ और उसने birbal का साथ नहीं दिया। युद्ध के दौरान birbal और उनके आठ हजार सैनिक स्वात वैली में बुरी तरह फंस गए। यहाँ पर दुश्मन सेना के हजारों सैनिक घात लगाकर ऊंचाई पर बैठे हुए थे। उन्होंने अचानक हमला कर दिया और birbal और उनके सैनिकों को जान बचाने का मौका भी नहीं मिला। दुश्मन सैनिक आसमान से बड़े बड़े पत्थर और गोले बरसाते रहे और birbal और उनकी पूरी टुकड़ी इस हमले में दबकर मर गई। इस हमले में birbal की लाश भी नहीं मिल पाई और इसी तरह एक चातुर्य और बुद्धि बल के मालिक का अंत हो गया। birbal के अंतिम संस्कार के लिए उनका शरीर भी नहीं मिल सका।
बीरबल की मृत्यु से दुखी होकर akbar ने दो दिनों तक कुछ भी नहीं खाया पिया था। बाद में उन मरे हुए हजारों सैनिकों का अंतिम संस्कार करवाया गया ताकि बीरबल का भी अंतिम संस्कार हो सके। तो इस तरह से बीरबल की मृत्यु हुई। दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी यह मेहनत पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल fact buster को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपका होस्ट और दोस्त fact buster आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में इसी तरह के एक दिलचस्प टॉपिक के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।